अपना पहला यहाँ पे बोल रखा है कि अपने को फोकस चाहिए, एक्सिस ऑफ द पैराबोला चाहिए, और यहाँ पे देखिएगा कि then the equation of directrix चाहिए और लेंथ ऑफ रेक्टस लेक्टम चाहिए। तो क्या करेंगे यहाँ पे चारों चीज़ों को क्या किस में सिमेट्री आएगी और किस साइड ये ओपन होगा ये वाला लॉजिक देखेंगे, फिर इनका ग्राफ बना देंगे। ग्राफ का मतलब कि ज्योमेट्री देखेंगे, रिप्रेजेंटेशन देख लेंगे और बाद में हमारा डिस्कशन स्टार्ट है। तो देखिएगा क्या आएगा। तो पहली बात तो देखिएगा कि ये इक्वेशन किस फॉर्म की है, y square equal to twelve x की फॉर्म की है। तो यहाँ से देखने पे आपको देखिएगा कि क्या है कि सॉल्यूशन में क्या है कि given parabola equation, given parabola equation terms in y square. तो यहाँ पे क्या होगा, वाई स्क्वायर टर्म में है तो इसका मतलब ये किस में किस में ओपन होगा, यानी सिमेट्री किस में आएगा। तो ये सिमेट्री किस में आएगी, symmetry will be symmetric along किस में होगा, अलोंग किस में आएगा, एक्स एक्सिस पे आएगा ना। और हमें ये पता है कि जो एक्स एक्सिस है वो इटसेल्फ ही क्या है, एक एक्सिस है। तो x axis itself is a axis, axis आएगा। तो यहाँ से देखिएगा कि अपने पास जो पैराबोला होगा वो कौन सी साइड का है, और यहाँ पे एक्सिस तो इसका वो आ गया, तो यहाँ पे पैराबोला ये तो क्लियर हो गया कि ये एक्सिस पे आएगा। एक्सिस पे आने के बाद में ये देखेंगे कि ये जो पैराबोला है वो किस फॉर्म, यानी कि इसका जो कोफिशिएंट है एक्स का, the the coefficient coefficient of x is positive, तो ये पॉजिटिव है, देन ये किस साइड में ओपन होगा, then it is open in किस साइड में होगा, राइट साइड में होगा, राइट साइड में आएगा। अब राइट साइड में ओपन होगा और ये अपने पास पैराबोला, तो कौन सा पैराबोला होगा, अब हम इसकी क्या कराएंगे, कौन सा पैराबोला होगा, ये होगा अपने पास y equal to four a x parabola, ये वाला पैराबोला होगा, राइट साइड में होगा एक्सिस पे। तो हम क्या कराएंगे, देन अब क्या करेंगे, देन यहाँ से क्या कराएंगे, कंपे कंपेरिजन, कंपेरिजन कहाँ से कराएंगे इसका, कंपेयर किसके साथ करेंगे, कंपेयर विथ वाई स्क्वायर, ये जो वाई स्क्वायर है देन कंपेयर विथ किसके साथ कर लेंगे इसको हम, y इक्वल टू एक्स के साथ। तो ये इसकी जनरल फॉर्म है, ये इसकी जनरल फॉर्म है, तो इसके साथ कंपेयर कर लो। तो यहाँ से आपके सामने देखिएगा कि ए की वैल्यू क्या आएगी निकल के, कि फोर ए इक्वल टू क्या आएगा टू ए, तो ए की वैल्यू आई आपके सामने थ्री। तो आपके पास में ये पैराबोला है, तो इसकी देखिएगा कि आपके सामने डाइट्रिक्स क्या आती है और वर्टेक्स क्या आता है, रेक्टस लेक्टम क्या आता है, वो सारी चीज़ें। तो इसकी थोड़ी सी ज्योमेट्री यहीं पे बना लेते हैं हम। ये तो ये पैराबोला ये आया, ये इसमें ओपन होगा और यहाँ से जैसे ही हम देखेंगे तो इस पैराबोला के यहाँ पे जो फोकस होता है वो ज़ीरो क्या होता है, वो ए कॉमा ज़ीरो होता है और यहाँ पे ज़ीरो कॉमा ये होता है। और यहाँ से देखेंगे तो रेक्टस रेक्टम ये, अब ये इसकी क्या होती है रेक्टस रेक्टम, ये आता है फोर ए, यहाँ तक क्लियर है। फोर ए आ गया, वर्टेक्स आ गया, रेक्टस रेक्टम आ गया और डाइट डाइट्रिक्स अपना रह गया बाकी। तो ये अपने पास देखिएगा डाइट्रिक्स आ गया। अब डाइट्रिक्स की जो इक्वेशन आती है वो क्या आती है, एक्स इक्वल टू माइनस का है। अब यहाँ से देखिएगा कि सब कुछ लिख देंगे हम ये, तो यहाँ से देखिएगा आपके सामने वर्टेक्स तो क्या है इसका, वर्टेक्स अब आपके सामने है जीरो कॉमा जीरो, और यहाँ से देखोगे तो फोकस क्या आया, फोकस आपके सामने आया क्या, ए, ए की वैल्यू कितनी है थ्री कॉमा जीरो, और एल आर यानी कि रेक्टस रेक्टम क्या आया वो, वो अपने पास आया four into three equal to twelve है। यहाँ तक क्लियर है। और एक अपने पास देखिएगा कि डाइट्रिक्स, डाइट्रिक्स क्या है, डाइट्रिक्स में आ गया अपने पास x, x equal to minus का थ्री। तो ये अपने पास देखिएगा कि चारों बातें आ गई है जो हमने यहाँ पे डिस्कस की थी, ये, ये और एक आ गया क्या ये। तो चारों बातें अपने ने क्रिस्टल क्लियर है बातें। अब देखिएगा कि नेक्स्ट जो सेकंड है, सेकंड क्या है अपने पास, X square equal to six y. अब देखिएगा कि इसमें जो अपनी इक्वेशन है पैराबोला की वो किस फॉर्म में है, वो अपने पास देखिएगा कि एक्स स्क्वायर की टर्म्स में है। एक्स स्क्वायर की टर्म्स में आती है सिमेट्री किस में आएगी, वाई, वाई एक्सिस पे आएगी। और वाई एक्सिस पे आने पे यहाँ पे देखिएगा कि कोफिशिएंट क्या है, और कोफिशिएंट है वो इसका क्या है, पॉजिटिव है। और पॉजिटिव होगा तो ये किस साइड में खुलेगा, ये खुलेगा अपने साइड में, ए, अपवर्ड साइड में। तो देखिएगा आगे क्या करेंगे, सॉल्यूशन क्या आएगा कि गिवन पैराबोला बोला equation terms in x square. तो यहाँ से क्या आएगा, देन, तो यहाँ से आएगा, तो यहाँ पे किसमें एक्स स्क्वायर में, तो देन इसकी जो सिमेट्री आएगी वो अपने पास क्या आएगी, सिमेट्री। तो यहाँ पे देखिएगा कि सिमेट्री क्या आएगी, सिमेट्री अलोंग वाई एक्सिस। तो यहाँ से वाई एक्सिस आया, और वाई एक्सिस क्या होता है, इटसेल्फ क्या होता है, एक अक्स, अक्स, एक्सिस होता है। तो इटसेल्फ इज एक्सिस, एक्सिस होता है। तो यहाँ पे देखने लायक बात क्या होगी अपने लिए, एक्सिस हो गया। तो यहाँ से अपने पास कि यहाँ पे देखिएगा कि कोफिशिएंट ऑफ वाई क्या है, वो पॉजिटिव है। तो दें, तो यहाँ पे देखिए पहले तो हमें ये देखना पड़ेगा सिमेट्री होते ही ये कौन से कौन से पैराबोलाज आएंगे। तो यहाँ पे पॉसिबल पैराबोला अपने पास, या तो यहाँ पे देखिएगा कि या तो x square equal to four a y आएगा, और कौन सा आएगा, एक्स इक्वल टू माइनस का फोर ए वाई आएगा। ये वाली बातें दो हैं, बट यहाँ पे देखिएगा कोफिशिएंट क्या है इसका, coefficient of y is positive, तो then must be must be parabola will be, parabola कौन सा होगा, वो अपने पास होगा वो x x square equal to four a y. ये अब इसका हम कंपैरिजन करा देंगे, ये जो पैराबोला दिया हुआ है अपने पास कि given x square equal to six y, यहाँ से कंपेयर कंपेयर विथ, कंपेयर किसके साथ कर देंगे, x square equal to four a y के साथ ये कर देंगे। तो यहाँ से देखिएगा कि क्या आएगा, कंपेयर, तो कंपेयर करते ही अपने पास six equal to four a y और यहाँ से ए की वैल्यू कितनी आई थ्री बाई टू। तो थ्री बाई टू आते ही अपने पास देखिएगा कि इसके वर्टेक्स क्या होते हैं और वो सारी चीज़ें। तो यहाँ से देखिएगा कि वर्टेक्स तो क्या है, वर्टेक्स तो अपने पास वही जीरो कॉमा जीरो है, लिख सकते हैं। और यहाँ से आप डायट्रिक्स का इक्वेशन क्या लिखोगे, तो डायट्रिक्स का इक्वेशन क्या आएगा अपने पास, वो आएगा y और ये नेगेटिव में जाएगा तो y इक्वल टू माइनस का थ्री बाई टू ये आएगा। और सेकेंडली अपने पास क्या है, फोकस, फोकस है तो ये क्या होगा, कंपेयर करेंगे पॉजिटिव है देन मस्ट बी पैराबोला ये होगा। और आगे देखिएगा फोकस, इस प्रकार की पैराबोला का जो फोकस होता है वो क्या आता है, वो आएगा अपने पास जीरो कॉमा ए कितना है अपने पास थ्री कॉमा टू ये आएगा। और लास्ट <coughs> सॉरी लास्ट वन क्या है अपना पास, फोकस हो गया, डाइट्रिक्स हो गया, latus rectum L R, L R क्या होता है फोर ए और ए की वैल्यू कितनी है यहाँ पे थ्री बाई टू, तो यहाँ से कितना आ गया सिक्स, ये अपने पास लेटस रेक्टम आ गया। अब यहाँ पे देखिएगा कि इसका जो डाई, डायग्राम है वो देख लीजिएगा आप, ये अब जैसे ही आप इसको ओपन लिखोगे देखिएगा कि कौन सी साइड में, अपवर्ड में तो ये ओपन होगा क्योंकि वाई एक्सिस में सिमेट्री है, ये ओपन होगा इसमें। और यहाँ पे देखिएगा कि फोकस जो जनरल टर्म्स है अपने पास वो देखिएगा इसकी, वो आएगी एफ आएगा जीरो कोमा ए और यहाँ पे वर्टेक्स आएगा जीरो कोमा ए और यहाँ का जो डायट्रिक्स आएगा वो देख लीजिएगा कि आप वो क्या आएगा फोर ए, वो आता है फोर ए वर्टेक्स फोकस, और क्या रह गया अपने पास डाइट्रिक्स। तो ये भी देख लीजिएगा कि ये कौन सी साइड में आएगा, ये नीचे की साइड में आता है और ये वाली डिस्टेंस अपने पास जो ए है वो है ये, तो ए कितना है यहाँ पे थ्री बाई टू। तो नीचे जैसे ही हम देखेंगे तो ये नेगेटिव में आएगा और यहाँ पे जो y की इक्वेशन है वो क्या आएगी नेगेटिव में थ्री बाई टू। तो इस प्रकार से इसका डायग्राम हम ड्रॉ करते हैं।